हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो में अपन देखेंगे NAS 2024 राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे कक्षा तीन चौथा सप्ताह। चौथे सप्ताह का पेपर देखेंगे अपन, विषय हिंदी। सबसे पहले क्या देखेंगे, हिंदी देखेंगे। इसके बाद क्या देखेंगे, गणित देखेंगे। इसके बाद क्या देखेंगे, पर्यावरण अध्ययन देखेंगे। क्या देखेंगे, पर्यावरण अध्ययन देखेंगे, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर दिशा निर्देश दिए गए, निम्नलिखित तालिका को देखकर दिए गए प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प पर गोला लगाएं। ठीक है, अपन सही विकल्प पर गोला लगाएंगे। चलिए, अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप क्या कर सकते हैं, मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां पर आपको पूरी की पूरी प्लेलिस्ट दी हुई है। पहले सप्ताह से लेकर के जो अभी तक सप्ताह हो चुके हैं, पूरी के पूरे सप्ताहों की प्लेलिस्ट है, तो वहां से जाकर आप देख सकते हैं। चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। क्या करते हैं, यहाँ पर बच्चों के नाम दिए गए हैं, प्राथमिकता के आधार पर पसंद किए गए फलों की सूची दी गई है अपन को। जैसे किसको कौन सा फल, तपस्या को आम, केला और अमरूद पसंद है, राज को सेब, केला और संतरा पसंद है, शबनम को आम, अमरूद और अंगूर पसंद है, जॉनी को अंगूर, केला और सेब पसंद है, सलीम को आम, सेब, अंगूर पसंद है, रश्मि को आम, अमरूद और नाशपाती पसंद है। तो इसमें सबसे कम पसंद कौन किया गया है, नाशपाती सबसे कम, ठीक है ना। और देखिए सबसे कम नाशपाती, सबसे ज़्यादा क्या पसंद किया गया है, आम और अमरूद। अमरूद देखिए क्या जगह पे, एक दो तीन जगह पे। आम क्या जगह पे, एक दो तीन चार जगह पे, ठीक है ना। चलिए अब अपने क्वेश्चंस को देखते हैं। अपना पहला क्वेश्चंस क्या होता है, कौन सा फल तीन से अधिक लोगों को पसंद है? आम। आम चार लोगों को पसंद है, तो तीन से अधिक लोग पूछ रहा है तो क्या आंसर हो जाएगा, आम, ठीक है। तपस्या की तरह आम और अमरूद किन दो बच्चों को पसंद है? तपस्या की तरह आम और अमरूद किन दो बच्चों को पसंद है? राज और सलीम को, ठीक है ना। किसको? राज और सलीम को। कौन सा फल सबसे अधिक पसंद किया गया है? सबसे अधिक कौन सा फल किया गया है? आम चार बार और अमरूद तीन लोगों के द्वारा। आम चार लोगों के द्वारा, अमरूद तीन लोगों के द्वारा ये सबसे अधिक पसंद किया गया है। अगला क्वेश्चन क्या है, कौन सा फल सबसे कम पसंद किया गया? देखिए मैंने नीचे टिक लगाया था, नाशपाती केवल एक व्यक्ति के द्वारा पसंद किया गया है। किनके द्वारा? एक व्यक्ति के द्वारा। सबसे अधिक बीज किस फल में होते हैं? देखिए आप अमरूद खाओगे तो अमरूद में सबसे ज़्यादा बीज मिलते हैं, मिलते हैं कि नहीं? चलिए, अगर आप में से कोई भी अगर Instagram यूज करता है तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे Instagram की आईडी है जितेंद्र जीरो छः जीरो छः। क्या नाम है? जितेंद्र जीरो छः जीरो छः, Instagram की आईडी है।
चलिए आगे चलिए। अब क्या है, निम्नलिखित सूचनाओं को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प कर गोला लगाएं। सूचना दी गई, पुस्तकालय कार्ड अपने साथ रखें, सभी पुस्तक सभी बच्चे कक्षा बार कतार में जाएंगे, पुस्तकालय में शोर नहीं करेंगे, ठीक है ना, क्या नहीं करेंगे, शोर नहीं करेंगे, अपनी बारी का इंतजार करेंगे, पुस्तक मिलने पर शांति से बैठकर पढ़ेंगे, पुस्तक को सुरक्षित रखेंगे, समय समाप्त होने पर शिक्षक को पुस्तक वापस कर कतार में ही लौटेंगे। ये आदेश अनुसार है प्रधान अध्यापक शासकीय एकीकृत माध्यमिक विद्यालय, ठीक है। चलिए अब पहला क्वेश्चन क्या होता है इसका, पुस्तकालय में प्रवेश के लिए क्या आवश्यक है? पुस्तकालय में पुस्तकालय कार्ड आवश्यक है। क्या आवश्यक है? पुस्तकालय कार्ड। पुस्तकालय के अंदर क्या आवश्यक है? क्या शांति और अनुशासन ये आवश्यक है। पुस्तकालय शब्द में मूल शब्द क्या है? पुस्तक। पुस्तक प्लस आलय होता है पुस्तकालय। सुरक्षित शब्द का विलोम शब्द बनाने के लिए आप उसमें कौन सा शब्द जोड़ेंगे? आ शब्द जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? असुरक्षित। पुस्तकालय में शोर नहीं करना चाहिए वाक्य है, ये वाक्य कैसा है? इच्छावाचक वाक्य है। कैसा वाक्य है? इच्छावाचक, ठीक है ना। चलिए अपन ने हिंदी को कंप्लीट कर लिया। आप क्या करेंगे? कक्षा तीन विषय गणित को कंप्लीट करेंगे। किसको कंप्लीट करेंगे? गणित को। चलिए इसमें पहला क्वेश्चन कौन सा होता है अपना, सौ में दस कितनी बार आता है? सौ में दस कितनी बार आता है? अगर दस को अपन दस बार जोड़ेंगे तो सौ हो जाएगा। कितनी बार आता है? यानी कि दस बार आता है। कि इसको अपन जोड़ लेंगे, ये मैंने दस बार लिखा है, अगर इनको अपन जोड़ते हैं तो कितना मिलता है अपन को? सौ मिलता है। तो दस कितनी बार आएगा? दस बार आएगा। अगला क्वेश्चन है, गीता फूलों के दस गुच्छे लेकर आई, हर गुच्छे में पांच फूल हैं, बताइए गीता के पास कुल कितने फूल हैं? तो दस इंटू फाइव कर देंगे अपन, अगर पाँच का गुणा जीरो में करेंगे जीरो, पाँच एक पाँच, तो अपन को कितना मिलेगा? पचास मिल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा आपका? राइट आंसर होगा, ठीक है ना, option number B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सौ दो सौ इकसठ, कितना लिखना है? दो सौ इकसठ, यानी कि दो सौ इकसठ ऐसे लिखेंगे जो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। क्वेश्चन क्या है अपना, एक गांव में एक सौ बयासी पुरुष, एक सौ अड़सठ महिलाएं और बहत्तर बच्चे हैं, उस गांव की कुल जनसंख्या होगी। ठीक है, इसमें कुछ नहीं करना अपन को, क्या करना है अपन को, इन सबको जोड़ देना है। चलिए अपन जोड़ देते हैं, एक सौ बयासी, एक सौ अड़सठ और बहत्तर, ठीक है ना। इनको जोड़ेंगे, आ, आठ दो दो दस और दो बारह की दो हासिल एक आ जाएगी, ठीक है ना। आ, आठ और आठ दूनी सोलह, सोलह और चार कितने हो जाएंगे, सोलह और चार बाईस, बाईस की दो आ जाएंगी और हासिल दो, एक और एक दो दो चार, कितना आएगा? चार सौ बाईस। चार सौ बाईस कहाँ पर दिया गया अपन को? ऑप्शन नंबर सी में। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा आपका? राइट आंसर होगा। ठीक है, आगे चलिए अगला क्वेश्चन है, पंकज ने चार रुपये प्रति केले से दर से बच्चों को बांटने के लिए पाँच दर्जन केले खरीदे। बताइए पंकज ने दुकानदार को कितने रुपए दिए होंगे। चलिए, तो आपको पहले तो ये मालूम होना चाहिए कि एक दर्जन में कितने केले होते हैं, बारह केले होते हैं। कितने केले? बारह दर्जन। तो उसने पाँच दर्जन केले, तो पाँच दर्जन में कितने केले होंगे? पाँच इंटू बारह, कितने? पाँच इंटू बारह, तो कितना हो जाएगा? बारह पंचे साठ। टोटल केले कितने हो गए अपने? साठ। और एक केले का मूल्य कितना है? चार रुपये। तो साठ इंटू चार करेंगे अपन, क्या करेंगे? चार। तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा, छः चौको चौबीस आ जाएगा, दो सौ चालीस रुपये मिल जाएंगे अपन को। कितने मिल जाएंगे? दो सौ चालीस रुपये। तो ए बी वाला क्या होगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है ना, आ गया समझ में कि नहीं? चलिए आगे चलते हैं अपन। दी गई आकृति में कितने आयत हैं? क्या पूछ रहा है? आयत। तो देखिए आपको आयत और वर्ग में मालूम होना चाहिए। जिसमें चारों भुजाएं बराबर होती हैं उसे अपन क्या कहते हैं? वर्ग कहते हैं। जिसमें दो भुजाएं बराबर होती हैं उसे क्या कहते हैं अपन? आयत कहते हैं। तो अपन को आयत काउंट करना है इस आकृति में। चलिए आयत गिन लेते हैं। देखिए एक आयत यहाँ पर दिया गया है अपन को, एक यहाँ पर दिया गया है, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर। ठीक है ना, टोटल कितने हो गए अपने पास? काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितने हो गए टोटल? सात। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी क्या है? राइट आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन क्या है, किस आकृति में कोना नहीं है? देखिए इसमें कोना है, इसमें भी कोना है, इसमें भी कोना है, इसमें कोना नहीं है। तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है पहिया। पहिए में कोना नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए चित्र घड़ी में, चित्र में क्या समय हो रहा है? देखिए यहाँ पर छोटा कांटा है छः पर और बड़ा कांटा है बारह पर। तो जो छोटा कांटा है वो घंटे का कांटा होता है, बड़ा कांटा होता है मिनट का। तो टोटल कितने बज रहे हैं? छः बज रहे हैं। समय कितना हो रहा है? छः बजे हैं टोटल। मिनट का कांटा यहाँ वहाँ नहीं है। चलिए अब इसको थोड़ा समझते हैं। देखिए पहले गोला यहाँ था, फिर यहाँ पर चला गया, त्रिभुज ऐसा हो गया, फिर ये, फिर सेम टू सेम आ गया, फिर इस तरह की आकृति अपन को मिलनी चाहिए। तो इस तरह की आकृति कहाँ पर दी गई? ऑप्शन नंबर ए में दी गई है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या होगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पर पैटर्न दिया गया है, पहले 150 फिर 125 फिर 100 फिर अगली संख्या क्या होगी। देखिए हर एक संख्या से ये 25 गायब हो रहा है। जैसे 150 में से अपन 25 माइनस करेंगे तो 125 मिल जाएगा। 125 में से फिर से एक 25 माइनस करेंगे तो 100 मिल जाएगा। अब क्या करना है, 100 में से 25 माइनस करना है अपन को, तो कितना मिल जाएगा? 75 मिल जाएगा। तो आंसर क्या होगा आपका? 75 होगा। ठीक है ना, इस तरह से अपन को क्वेश्चंस को सॉल्व करना है।
अब यहाँ से देखिए अपने पर्यावरण अध्ययन के प्रश्न स्टार्ट होते हैं, कक्षा तीन विषय पर्यावरण अध्ययन। तो चलिए पर्यावरण अध्ययन को अपन देखते हैं। पहला प्रश्न है, पौधों को दी गई वर्गीकरण तालिका को देखकर समूह आ और समूह बा के लिए सबसे उपयुक्त शीर्षक का चयन करें। चलिए उपयुक्त शीर्षक का चयन कर लेते हैं। समूह आ, ये समूह आ दिया गया है, समूह बा दिया गया है, ठीक है ना। समूह आ में मनी प्लांट और एलोवेरा है और समूह बा में गुलाब और गुलमोहर है। देखिए ये दो फूल हैं जो फूल देते हैं, क्या देते हैं? फूल देते हैं, और ये फूल नहीं देते हैं, ये इसमें फूल नहीं देखे होंगे आपने, तो इन्हीं के आधार पर अपन करेंगे सॉल्व। गैर फूल वाले पौधे और फूल वाले पौधे। ऑप्शन नंबर सी के आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। यहाँ पर देखिए कुछ चार्ट दिया गया है, यहाँ पर आम दिया गया है, अमरूद दिया गया है, सेब दिए गए हैं, चेरी दिए गए हैं। और एक क्या बताएगा, एक चूहे द्वारा दिन भर में खाए गए फल जो ग्राफ में दर्शाए गए हैं, ग्राफ को देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चलिए अपन प्रश्नों के उत्तर देते हैं। कुल खाए गए फलों में से आम का प्रतिशत क्या है? आम का प्रतिशत कितना है? बीस प्रतिशत है आम, सबसे ज़्यादा आम है, कितना? बीस प्रतिशत। चलिए चूहे द्वारा सबसे कम खाए गए फल का प्रतिशत कितना है? पंद्रह प्रतिशत। कितना प्रतिशत? पंद्रह प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, आप अपने पौधे के साथ तोता उड़, गाय उड़, घोड़ा उड़, बंदर उड़ वाला खेल खेल रहे हैं, निम्न में से आपके किन जानवरों का समूह उड़ेगा? किन जानवरों का समूह उड़ेगा? देखिए घोड़ा, गधा, बंदर, लंगूर ये नहीं उड़ते हैं। कुत्ता, बिल्ली, चूहा, सांप ये भी नहीं होते हैं। शेर, हाथी, हिरण, बंदर ये भी नहीं उड़ते हैं। तोता, मैना, कबूतर, गौरैया ये चारों उड़ेंगे। तो आंसर क्या होगा? डी वाला ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृष्णा को घर की छत से कांव कांव की आवाज सुनाई देती है, वह आवाज होगी किसकी आवाज है? कांव कांव कौन करता है? कौवा करता है। क्या करता है? कौवा। तो आंसर क्या हो जाएगा? कौवा। ओके, अब क्या है, जानवरों को उनके आकार के अनुसार बड़े से छोटे क्रम में रखा गया है। कौन सा क्रम सही है? बड़े से छोटे क्रम में सबसे पहले बड़ा होना चाहिए। सबसे बड़ा इसमें क्या है? हाथी। हाथी से छोटा क्या है? हिरण। हिरण से छोटी क्या है? गिलहरी। ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए पहले कुत्ता छोटा होता है, गाय बड़ी होती है, ये सब उल्टा सीधा रखा है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या होगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। पेड़ के तनों में सुराखों में घोंसला बनाने वाला पक्षी है, कौन सा पक्षी है? उल्लू, जो कि पेड़ के तनों में रहता है। यहाँ पर नीचे दिए गए चित्रों में से कौन सा चित्र अंगुलियों का प्रयोग कर बनाया गया है? देखिए यहाँ पर अंगुलियों का प्रयोग करके बनाया गया चित्र तितली दिख रहा है, बाकी उंगलियों के प्रयोग करके नहीं बनाए गए हैं। टीना अपने साथ और शिक्षक साथियों और शिक्षकों के, के साथ अपने आसपास की सैर करने निकली है। सैर के दौरान उन्होंने नीम, बबूल, आंवला और इमली के पेड़ देखे। दी गई पत्ती है, तो देखिए इस तरह की पत्ती अपन को किसमें दिखती है? अगर आप नीम की एक पत्ती लेंगे तो सेम टू सेम ऐसी दिखेंगे। आप चाहे तो बाहर जाके नीम की पत्ती देख सकते हैं। नीम की पत्ती, आंसर क्या होगा अपना? नीम की पत्ती।
चलिए अगला क्वेश्चन है, आपने बहुत से पौधे देखे होंगे, उनकी पत्तियों के रंग व आकार अलग-अलग होते हैं, किंतु कुछ की पत्तियां रंग व आकार में लगभग समान होती हैं। और किसकी पत्तियां हैं? इमली और बबूल। अगर आप इमली और बबूल की पत्ती देखें तो बिल्कुल एक सी दिखती हैं, इनके आकार एक होता है, इनका रंग एक होता है। तो यहाँ पर अपन ने पर्यावरण के भी क्वेश्चन देख लिए। अब क्या करना है आपको, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।